हलो साथियों, वेलकम टो PBR स्टडी, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे पस्चिम बंगाल के 29 जिलों के नाम और उनकी आबादी 2011 की जनगरना के अनुसार और भी कुछ इंपॉर्टन फैक्ट इस वीडियो को इंड तक अगले 5 मिनट तक देखते रहिएगा, कहते हैं सबसे बड़ा ज्यान होता है, सामान निग्यान, जी हाँ बिलकुल आपने सही सुना, सबसे बड़ा ज्यान, सामान निग्यान, तो पस्चिम बंगाल यनि वेश्ट बंगाल का सबसे पहला जो जिला का नाम है, वो आप यहाँ पर देख रहे हो, अली पूर्दवार, सोथे जिले का नाम है, आपकी जनकारी के लिए बता दूँ कि अभी तक, पी वीर स्टडी में बांकुडा, बीरपूर और कुछ बिहारी, इन तीन जगा से स्टूडेंट्स की काल आ चुकी है, मतलब स्टूडेंट्स जुड़े हुए हैं, बाकी बीच बीचे में हम आपको बताते रहेंगे, दच्छिंड दिनाजपूर, दारजलिंग, हुंगली, हावडा और जलपाई, गुंडी, भाई इन में से अगर दच्छिंड दिनाजपूर और हाँ, इसी को छोड़ दिया जाय तो लगबग हर जगा से बच्चे जुड़े हुए हैं, पूरा कनफा, तो इसका नाम है कालिमपोंग, अगला है कोलकाता, कोलकाता सबसे ज़्यादा फेमस है, माल्दा, आपने देखा होगा माल्दा टाउन, ट्रेने चलती बहुत सारी, चौदा नंबर है मूरसिदाबाद, और पंद्रमा नंबर है नादिया, ये नदिया नहीं है, नादिया है, य जैसे 24 परगना बोलते है, पूर्भ मौदिनी-पूर, अठारा नंबर है पस्ची मौदिनी-पूर, जैसे दिली में आपने सुना होगा, पूर्भी दिली, पस्ची में दिली, मद्द दिली, जैसे सेंट्रल देली बोलते है, सहदरा, ये सभी जिले के नाम है, और बड़े अपसोस की बात है कि दिल्ली के जो लोग हमें कॉल करते हैं उनसे पूछते हैं कौन सा जिला है तो कहते हैं दिल्ली में कौन सा जिला है हम तो दिल्ली फे हैं मतलब समझ रहा है उनकी यह हाल है पस्चिमी वर्दमान यहां से अभी अभी जुड़े हुए थे साथी हमारे इनक और दिनाजपूर यहां से भी ने जुड़ा है ठीक है फिलहाल यह 23 जिले थे टोटल अगले वीडियो में हम बात करेंगे पस्ची मंगाल से सम्मंधित महत्तोपूर जनकारी कौन सा जिला सबसे बड़ा है कहां पर क्या ज्यादा उपात्रा में उगाया जाता है एक जलक आप देख लीजिए आगले वीडियो में हम इन सब के बारे में डेटियल में बात करेंगे जनसंक्या की दृष्टी से और साच्छार्था कि दर से कौन सा जिला सबसे जादा आगे है लिंगा अनुपात किस जिले में कितना बढ़िया है कहां कितने मेल फीमेल है और वगरा वग है जिससे कि हम थोड़ा मोटीबेट हो सकें और मोटीबेट होंगे तो फिर आपके लिए कुछ और बहतर लेकर आएंगे इन्हीं वीडियो के साथ थे इन्हीं बातों के साथ आज के लिए बहुत बहुत हैं क्यों जै हिंद जै भारत